अप सब उमीद करते हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे आज की रिक्वेस्टेट वीडियो बना आया है उन्हों पूछा तक क्या मैं प्रिमिक्स से हम एक वाला केक बना सकते हैं तो जी हाँ बिल्कुल बना सकते हैं आप इसके लिए पूरा वीडियो जरूर देगे एक करना सकते हैं दूसरा प्रोसेस पर लिए पतिला जो भी आपके गंपे गर मे नॉर्मल पतिला आप ले पना नहीं लेगर आप काम चलता है आपके केक वेस्ट का तो आप प्लैट पतिला भी ले सकते हैं तो जरूर थे यह नौर्मल पेपर जो कि हम बच्चों की कॉपी में कवर चड़ाने के लिए यह वो पेपर है तो फ्रेंट्स यह देखिए इसको मैंने नाप के कट कर लिया इसका चिकना वाला पार्ट है उसे हम उपर की साइड रखेंगे अब डालिंगे हम पतीले के अंदर ऑइल को अच्छी तरीके से चारो तरफ हमें क्रीज कर लेना है अग पतीले वाला साथी मैंने एक बावल लिया है और वन कप रिमिक्स के लिए हमें दो अंडे लेने और अगर आप मैदा यूज कर रहे हैं तो आप तीन अंडे लीजेगा अगर आप वाला केक बना रहे है इधर मैंने वन टीस्पून के करिब अब हम डालेंगे इसमें केक जे पानी हमने इसलिए डाला है क्योंकि हम जो है केक जेल डालते है तो जो है एक्टिवेट पानी में ज्यादा होता है तो थोड़ा सा बीट करने के बाद में अब मैंने 250 ml के कव से मैं एक कप प्रिमिक्स लोगी यह वनीला प्रिमिक्स इसे हम डालेंगे और अच्छी तरीके स अगर हम 250 ml के कव से एक कप प्रिमिक्स लेते हैं तो हमें एक चमची ओएल का यूज़का बिना फ्लेवर के ओविल होना चाहिए इसे अच्छे से बीट करना जब तक कि एक क्रीमी और इसका कलर चेंज ना हो जाए तो आप देख सकते हैं यह देखिए हमारा बैटर कितना क् तो आप डालेंगे इस बैटर को हम हमारे मोल्ड पे जिसमें हमें बेक करना है मैं वनिला एसंस स्ट्रॉंग पसंद करती हूं आप नहीं भी डालेंगे क्योंकि प्रिमिक्स जो है वह वनिला फ्लीवर का है डाल दिंग तो बहुत अच्छा रिजल्ट और अच्छा है तो मै अच्छा रिजल्ट के बाद ही आप इसका धकन को लिए अगर बीच में खोल देंगे तो यह कीट आपका बैट जाएगा या हाड होगा बहुत अच्छे से नहीं राइस होगा तो याद रखिएगा 45 मिनिट के बीच में बिल्कुल भी धकन को नहीं खोल के देखना है उसके केक को मैंने टॉबल से उड़ा के रख दे ताकि अच्छे से होगा इदा मैं क्रीम को बीच कर रही हूं वनीला एसेंस इसमें मैंने डाला है इसको अच्छे से बीच कर लेना है बीच करने का प्रोसेस आप सब जानते ही है क्रीम हमारी चिल्ड होनी चाहिए साथी आइस क्य करेंगे प्रोपर कटिंग के लिए भी मैंने थ्रेट का यूज किया है पहले तो हम इसमें जो मैंने पेपर लगाया तो वह निकाल दिया है अब इसके बाद आप इसका टेक्चर देख सकते हैं बिल्कुल भी यह कहीं से जला नहीं है जैसा हमारा बेकरी वाला केक होता बिल कर लेंगे धीरे से बहुत ही आसानी से हो जाता है एक फिरकूल हमारी ब्लेट करते है अगर आपको नाइक से काट नहीं आता तो आप यूज कीजिए असानी से कर जाएगी तो अप मुझे किस कंट्री से जूड़े हैं आप मुझे कमेंट करके ज़रूर कटाएगे इधर द इसका सीरफ जो है चासनी मतलब बना के लगती हूं कि अर्जेंट में इसमें जरूरत ज्यादा जन्जट ना हो तो इसे मिक्स कहना असान होता है इधर देखिए सीरफ यह मारा गनाज भी रडी हो चुका है ठंडा हो चुका है अब हम क्या करें अगर आप चाहें इसमें पाइपिन बैक को अच्छे सेट करना है अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो नहीं होती तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसे भी आप कर सकते है तो फ्रेंज यह देखिए थोड़ी से क्रीम को नीचे लगाएंगे और जो बीच वाला पार्ट हमारी ब्रेड का वह हम रखें कर देखिए सकते हैं जो यह दो आपके को अच्छी हासी मिल जाती है छोटा केक भी हमारा टॉल लगता है इसमें डालेंगे हम श्टौबरी क्रेश इसे एक्षे से मिक्स कर लेंगे तारो तरह पहला लेंगे उसके दूसरे बेस को भी यह दों से बाला यानिकि उपर का पार इसे बाद में करेंगे तो अगर आपको मेरी यह रेस्पी थोड़ी यूस्फूर लग रही है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक किजिए सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नब बूलिए और कमेंट करके मुझे जरूर बताइए आपने यह रेस्पी ट्राइब करी यह नहीं तो फ्रेंट्स यह देखिए यह तीनों रेयर मेरी सेट हो चुकी इसी तरीके से हमें कर लेना है फ्रेंट्स क्या होता है कि जब हम केक अंडे वाला बनाते तो उसमें बहुत सारे छिंजाड होते हैं मेजर्मेंट के अगर आप उन सब से दूर भागते हैं अगर आपको सब्सक्राइब दोन तरीके केक प्रीमिक्स से बना सकते हैं तो फ्रेंट्स यह देखिए मैंने इसकी कर लिए 10 मिनट के लिए हम रखेंगे इसके को ठंडा होने के लिए फ्रिज में ठंडा होना बहुत ज़रूरी है क्रम कोटिंग के बार ताकि अच्छे से हमारे प्रीम ज के बाद इसमें हम फिर से डिक्रेशन स्टार्ट करेंगे तो फ्रेंज आप बताईए आपको और क्या देखना है और आप क्या पसंद करते हैं आप किस कंट्री से हैं आप यह सारी चीज़े मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत इंपोर इसी तरीके से हमें सारे केक को कवर करके इसको दस मिनट के बाद फ्रीज में रखने के बाद इसी तरीके से आप फिर से क्रीम लगा कर इसे सेट कर लेंगे तो फ्रेंज यह देखिए यह पूरा फूल फैनल यह देखिए यह पान से च्छे रुपे में आपको किसी भी बु इसमें डालेंगे हमारा गनाश, गनाश को अच्छे तरीके से पहला लेंगे, इसके बाद में हम करेंगे बाकी की डिजाइन रेडी, तो डिजाइन के लिए हमें पहले कर लेना है कॉम, देखें फिर से लाइट चली गी, लाइट की बड़ी प्रॉब्लम होती है गाउं में, सहर में तो लाइट इतनी नहीं जाती है पर गाउं में चली जाती है, तो यह देखिए, यह हमने कर लिया इस केक को अच्छे से कौम, उसके बाद में मेरे बेटे ने छोटी से बेटी हो बेटे हैं, बेटा है मेरे एक, तो यह देखें, उनकी रिक्वेस्ट से मैंने इसको इस डिजाइन का केक आप बेकरी में देखते हैं, बहुत आसानी से बन जाता है, नीची का बॉर्डर हम स्टार नोजल से बना लेंगे, और उसके इवाद में इस केक को हम उपर से भी इसी स्टार नोजल से हम थोड़ा सा कबर कर देंगे, अगर आपको रेस्पी अच्छी लगी हो तो प्लीज जरूर ट्राइए कीजिएगा, और मेरे चैनल में लाइक और सुस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा, फ्रेंची रेस्पी कैसी लगी है, थैंक्यू सो मच,